हेलो एवरीवन, अब Holi की तैयारियाँ शुरू हो गई हैं। ये मैंने मावा निकाला है ढाई तीन किलो दूध का, तीन किलो दूध था, उसमें मैंने गोलो डाला है और ड्राई फ्रूट सब पीस कर डाले हैं। इसमें काजू है, बादाम है और अभी डालूँगी बूरा वगैरह मिलाऊँगी। तो ये सब पीस के डालते हैं क्योंकि वो फिर जैसे गुंजिया फट जाती हैं ज़्यादा अगर मोटा कुछ डालेंगे। इधर दही बेड़े की भी तैयारी हो रही है। ये थोड़ी सी दाल मैंने पीसी है, ये दोनों साबुत दिखाती हूँ, मूंग की और ये उड़द की दाल है। इसमें मूंग की दाल ज़्यादा है, उड़द की दाल कम है। तीन कटोरी जैसे मूंग की दाल है तो डेढ़ कटोरी उड़द की दाल है, धुली हुई, दोनों दालें धुली हुई हैं। ये एक बार की पीस चुकी है। इसमें इतना ये वन फोर्थ छोटी सी चम्मच सोडा डाला है पीसते समय। अभी इसको फिर फेंटूंगी ना मैं जैसे पीसी हुई को, खूब अच्छा इसको अच्छी तरह परात में फेंट के वाइट हो जाएगी ये बिल्कुल। और उसके बाद में जब इसके थोड़े गोल गोल छोटे छोटे बड़े उतरेंगे ना तो वो उसमें बिल्कुल ऐसे हो जाएंगे सॉफ्ट बिल्कुल। तो उसमें ये है कि जब आप इसको भिगोगे पानी में तो बिल्कुल सॉफ्ट ही हो जाते हैं, कि उड़द की दाल ज़्यादा होने से वो फिर टाइट हो जाते हैं। और ये गुंजिए के लिए आटा मैंने करके रखा है, इसमें मैदा है, मोयन डाला थोड़ा सा और थोड़ी सूजी डाली है। तो अभी हुआ नहीं है, इसको और अच्छी तरह आधे घंटे रोकने के बाद में फिर तब इसको दोबारा से मलेंगे, बिल्कुल सॉफ्ट ही हो जाएगा ये। और आटे को इसको हम जब रखते हैं तो उसे गीले कपड़े से करके एक साइड को रख दो आप आधा पौन घंटे के लिए, तो जो उसमें सूजी होती है वो फूल जाती है। इतने में इसकी तैयारी कर लूँगी बड़ों की। ये मेरी धीरे धीरे इसमें पिस रही है ना दाल, एकदम तो पिसती नहीं है तो उसमें थोड़ा टाइम लग जाता है। साथ ही राजमा उबाल के रखा है, धनिए की चटनी बनाऊंगी, धनिए की तैयारी हो रही है। ये धुल गया है, सलाद काटूंगी, सलाद पत्ता ये रहा, इस छोटी छोटी सलाद के साथ में काट दूंगी इस पत्ते को, ठीक है। सीज़न चेंज हो गया है, अब ये छोटी मोटी दोनों अब ज़मीन में ही सोएंगी फर्श पर। अब ये ऊपर ना अपने बिस्तरे में सोएंगी ना किसी कुर्सी और सोफे पे बैठेंगी। ये देखिए, देख लीजिए इसकी अदाएं। और इस समय से नींद आ रही है बहुत तेज़, इसकी आंखें खुल नहीं रही हैं। ये देखिए, ओके बाय बाय। और ये मेरे कान्हा जी की छोटी सी प्लेट है, ये पिचकारी है, ये छोटी सी बाल्टी है, इनमें कलर डालूंगी। अभी कान्हा जी के लिए Holi की तैयारी करनी है। और ये निटिंग भी साथ साथ चल रही है थोड़ी सी, ठीक है। कलर डाल के तब दिखाऊंगी ये मैं आपको Holi पे। अभी एक दो दिन पहले मैंने बड़े बनाए थे थोड़े से, ये हैं, ये मैंने फ्रीज़र में रख दिए थे। ये देखिए वाइट और रख, इस पे वाइट हो रखा है, ये फ्रीज़र में रखे हैं। अब जब इन्हें भिगोऊंगी तो अब थोड़े से निवाए, गर्म पानी में नहीं ना तेज़ गर्म पानी में, बिल्कुल हल्का निवाया पानी, जो ठंडा भी ना हो और गर्म भी ना हो। इसमें थोड़े से जितने आपको खाने निकाल के डाल दें एक बर्तन में और उसको ढक दें। एक दो घंटे में इतने अच्छे हो जाते हैं, ये बिल्कुल फूल जाते हैं।
और इसको दही सौंठ के साथ इंजॉय करें और हरी चटनी के साथ। मैंने ये बना रखी है, ये थोड़ी सी सौंठ बनाई थी उस दिन। ये, अब ये इसमें किशमिश है, थोड़ी सी प्लेन बनाई है क्योंकि बच्चे किशमिश वाली खाते नहीं हैं। और हरी चटनी अभी मैं बनाऊंगी। ये देखिए, ताज़ा अभी हरी चटनी बनेगी। ये मैंने एक दिन पहले बना के रख रखी है, इसी ट्रे में मैं जमा देती हूँ और जितनी चाहिए वो क्यूब निकाल के और थोड़ी देर कटोरी में रखे, मेल्ट हो जाती है। ना इसका टेस्ट बिगड़ता है और ना इसमें कोई वैसे खुशबू खुशबू होती है, ओरिजिनल धनिया की खुशबू ही आती है। आप करके देखिए, क्योंकि एकदम काम ना त्योहारों पे बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है, तो कुछ काम एक दो दिन पहले करना ही पड़ता है। ठीक है।